Research Foundation में आप लोगों का स्वागत है। और आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट मेडिसिन जो आप लोग यूज भी करते हैं और बहुत सारे केसेस में आप देते भी हैं, लेकिन एक ऐसी मेडिसिन है ये, अगर आप इसके सिस्टम को अगर समझ लेते हैं तो कितनी भी बड़ी केसेस हो, और ये मेडिसिन ऐसा है कि आप हर एक प्रैक्टिशनर इसको यूज करते हैं और इसका इम्पोर्टेंट, जबकि ये एक इतनी बड़ी कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी है और इसकी एक डीप एक्टिंग, इसकी वैरायटी बहुत है। अब मैं बात कर रहा हूँ Baryta Carb मेडिसिन की। अब इस मेडिसिन को अगर मेट्रिया मेडिका का हम अगर मुताला करें और उसका अगर हम प्यू समझें तो इसमें बहुत ज़्यादा वैरायटी लिखी हुई है। सब विलियम बोरी साहब का अलग है और सबने एक एक चीज़ को इसमें ड्रॉविनेस जो बौनापन है, सबने इसका चीज़ का चर्चा किया है। लेकिन जैसे ही हम इसका अगर लेक्चर पढ़ते हैं, इसकी फ़िलोसफी को देखते हैं इस और इसका जब हम प्रैक्टिकल हमने देखा और हमारे जो क्लिनिकल एक्सपीरियंस है इस मेडिसिन का, हम आज उसी चीज़ पे चर्चा करेंगे Baryta Carb के बारे में। तो Baryta Carb को अगर आप देखें तो आप लोगों ने हमेशा इस चीज़ को किया है कि बच्चे का बॉडी नहीं बढ़ रहा है, हाइट नहीं बढ़ रहा है, तो Baryta Carb दे दो। देखिए, Baryta Carb ऐसे लोगों के लिए तो है, लेकिन आप ऐसे लोगों में दे रहे हैं जो पैदाइशी डिस्टर्बेंस है, जो जो बाई बर्थ जिस पे डिस्ट्रैक्शन पैदा हुए हैं उनमें दे रहे हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस मेडिसिन का अगर असल की सिम्टम आपको समझना है, हमने कितने भी केसेस आपको बता नहीं सकते हम यहाँ पे कि इतने केसेस, चाहे वो बीपी के हो, ठीक है, high blood pressure के हो, या फिर आपके जो हार्ट के केसेस हो, ट्यूमर के केसेस हो, ठीक है, या फिर ब्रेन के केसेस हो, बहुत सारे केसेस में हमने इस मेडिसिन को दिया और उसका बहुत ही इम्पोर्टेंट मिला, ख़ास करके ब्रेन के केसेस में ओल्ड एज और चाइल्ड दोनों में मिला हमको इसका। तो आज उसी का जो हमने की सिम्टम है, हमने जहाँ पे जिसके मुतालिक के बेस पे हमने इसको यूज़ किया, आज उसी चीज़ का हम चर्चा करें। तो Baryta Carb अगर आप समझें तो बच्चों का सबसे पहले इसका सिम्टम बच्चों में ये देखा जाता है कि अगर किसी भी कारण से बच्चा आपका स्वस्थ पैदा हुआ, उसको मलेरिया हुआ, स्केलेटल फीवर हुआ, या फिर मेनिंजाइटिस हुआ, या फिर उसको कोई भी पॉक्स हुआ, कोई भी बीमार आने के बाद अगर उसको चाहे ट्रॉपिकल डिजीज़ हुआ हो, ट्रॉपिकल इन द सेंस जैसे मलेरिया हुआ, मलेज़म हुआ, रुबेला हुआ, इस तरह का कोई भी, या फीवर हुआ, या फिर उसको कोई भी ऐसा चीज़ हुआ हो जिसके कारण, है ना, उस अगर मान लिया कोई भी चीज़ में वो मुब्तला रहा बच्चा, या फिर कोई भी ऐसा हेल्थ इशूज़ रहा, ठीक है, जिसके कारण अगर उसके डेवलपमेंट रुक गए हो, ऐसे केसेस में Baryta Carb दिया जा सकता है।
बाकी अगर जो पैदाइशी डिफेक्ट है, जिनको बाय बर्थ डिफेक्ट है, उनको अगर देंगे तो फिर वो पैदा, वो काम नहीं करती है। हाइट बढ़ाने की दवाई बिल्कुल भी नहीं है ये। अगर कोई देता है, कोई अगर केस सॉल्व किया है तो हमको आके कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। मैं देखना चाहूँगा कि कितना हाइट इसका बढ़ा है Baryta Carb से। तो Baryta Carb को लोग ऐसे हाइट बढ़ाने की दवाई दी जाती है। अगर किसी भी कारण से बच्चा आपका स्वस्थ पैदा हुआ हो, ठीक है, किसी भी कारण से अगर उनके हेल्थ डेवलप नहीं हुए हों, तो हेल्थ इन द सेंस ऐसा हो कि उसका बॉडी का कुछ पार्ट्स नहीं है, सिर्फ पेट भर रहा है, ठीक है, तो ये फिजिकल उनके symptom है। अगर उनके माइंड symptom को देखें बच्चों का Baryta Carb के लिए, तो Baryta Carb बच्चों में देखिएगा कि उनके बच्चे, आप कोई भी चीज़ उसको बोलो, ठीक है, वो हंसते रहेंगे, उसको वो सीरियसली रिस्पॉन्स नहीं करेंगे। और ऐसे बच्चे आप देखिएगा कि कभी टेबल के नीचे खेलेंगे या फिर किसके अंदर में घुस जाएंगे, वो लोगों से मिलना पसंद नहीं करेंगे। आपके क्लिनिक में जब वो बच्चा आएगा, अगर छोटा ही बच्चा है वो, चाहे वो दो साल का हो, दस साल का हो, पाँच साल का हो, छः साल का हो, कोई भी बच्चा हो, अगर वो आता है Baryta Carb का बच्चा, तो उसका मुंह ढका हुआ होगा ऐसे, उसका हाथ ढकने की कोशिश करेंगे वो, जो शुतुरमुर्ग वाला है कि अपने नज़र को छुपाने का, वो ऐसे रखेंगे। तो आप समझ जाइए कि शुतुरमुर्ग वाला अगर स्टाइल है बच्चे का, ठीक है, कि अपने मुंह को छुपा लेने का, तो Baryta Carb के है। ये बच्चे एक दूसरे से कभी घुल नहीं मिलते हैं, इनको कोई भी बच्चे से दोस्ती नहीं हो सकता है। इनके बच्चे अक्सर देखा यह जाता है कि अकेले बैठने के, अकेले रहने के, ठीक है, बात नहीं करने का, कम्युनिकेशन नहीं करने का रुझान रहता है। और ये आपको 18, 15 साल, 25 साल के लोगों में भी, जवान लड़कों में भी दिखेगा। तो ऐसे केसेस में आप Baryta Carb को देख सकते हैं। ये माइंड symptom है उनका, कोई भी चीज़ है सब उसको डरावना दिखे, सब अजीब व गरीब दिखेगा उसका। और उनकी बातें हमेशा फुल टाइप का, मतलब ऐसा बात करेंगे कि लगेगा नहीं कि ये मैच्योर है, है ना। तो आप उसके बॉडी के तरफ ना जाएं, आप उसके माइंड के तरफ जाएं, जहाँ पे आपको दिखे कि इसका माइंड बौनापन है, इसका माइंड डेवलप नहीं हुआ है, ठीक है। आप इसको बहुत सारे केसेस, बहुत सारे प्रैक्टिशनर ऐसे हैं जो इनको इसमें देते हैं। आपको जैसे आपको हम बताएं कि ग्लैंड की भी सबसे बड़ी दवाई है। अब किसी भी कारणवश से उसके ग्लैंड में इन्फेक्शन हो गया हो, इन्फ्लामेटरी कंडीशन हो, या फिर अल्सर बन चुके हो ग्लैंड्स में, यही वजह है कि आप इसको टॉन्सिलाइट की सबसे बड़ी मेडिसिन के तौर पे यूज़ करते हैं।
ठीक है, जिसका इनका ये विकास नहीं हो रहा है, उसका यहाँ पे हमेशा पेन बना रहता है, उसकी भी बहुत बड़ी दवाई है। दूसरे केसेस अगर इनके अगर फिजिकल में दें आप, जैसे सर्वाइकल ग्लैंड यहाँ पर उनका फूला हुआ, अगर कोई भी यहाँ पे अगर कोई भी ट्यूमर हो या फिर ग्लैंड हो सर्वाइकल रीजन पे, ठीक है, तो आप Baryta Carb को यूज कर सकते हैं। हमने कितनों भी केसेस सबसे पहले हम Baryta Carb को चूज़ करते हैं अगर फिजिकल में देखें तो। अब इसका अगर मेंटल कुछ सिम्टम देखें बूढ़ों में, तो आप देखिएगा कि हमेशा ये कहा जाता है कि old age is the childhood, कि हमेशा बूढ़े जो होते हैं बच्चों की तरह बर्ताव करते हैं। अब बर्ताव इन द सेंस इनका यह है कि अगर ब्रेन में एट्रोफी हुआ हो, ठीक है, या फिर ब्रेन में सुकराव आ गया हो, ठीक है, अगर ब्रेन सुकर गया हो तो उसकी भी बड़ा बड़ी दवाई है ये। और ब्रेन सुकरने की वजह से वो ऐसी ऐसी बातें करता हो जैसे आपको नहीं लगेगा कि एक बूढ़ा आदमी है, एक मेच्योर आदमी है। वो बात करेगा कि मैं खाना नहीं खाया, मुझे ये लोग खाने नहीं देते हैं, बच्चों जैसा खेलने लगेगा, ठीक है, बच्चों जैसा जिद करने लगेगा, फिर इधर उधर की बातें करेंगे। अगर आपको चाइल्डनेस जैसे चाइल्ड चाइल्डहुड जैसे उनकी चीज़ें दिखे ओल्ड एज के लोगों में, तो ये उनकी भी सबसे बड़ी दवाई है। चौथे तीसरे केसेस इसके ऐसे हैं कि अगर हार्ट के पल्पिटेशन बहुत ज़्यादा है, हमने दो केसेस ऐसे थे मेरे पास कि हम उसको शायद उनको कभी ब्लड प्रेशर कम नहीं हुआ, एलोपैथी लेने के बाद दो टाइम लेना पड़ता था। हमने Baryta Carb 200 में पहले हमने उसको 30 में देने की कोशिश की तो उसमें उसको 10-15 दिन में कोई भी सुधार नहीं दिखा। हमने 200 में उसको दिया, ठीक है, और फिर उसके बाद फिर हमने ऊपर का भी किया। आप बिलीव नहीं कीजिएगा, जहाँ 100 110 रहता था उसका डायसिस्टोलिक और उसका सिस्टोलिक रहता था 150 160, ठीक है, तो वो उससे भी कम हुआ। तो ये है क्या कि ये कैल्शियम चैनल ब्लॉकर भी है। आप ब्लड जो इसका दवाई लेते हैं, आप ब्लड प्रेशर का अगर दवाई लेते हैं एलोपैथी में, तो वो क्या काम करता है, आपका कैल्शियम ब्लॉकर का काम करता है, वो उसके चैनल को ही ब्लॉक करता है, इसका मतलब उसके नस को फैलाता है वो, ठीक है। आपके जो जो आर्टरीज़ जो भी उसमें प्रॉब्लम आ गया है, उसमें जो सुकरावपन आ गया है, उसको क्या करता है वो, उसको फैलाता है। तो यही वजह है कि अगर आप हार्ट की भी सबसे बड़ी दवाई है, अगर आपके आर्टरीज़ में, आपके वेंस में अगर कोई भी प्रॉब्लम हार्ट में आ गया है जहाँ पे सुकराव की तरफ है, तो आप Baryta Carb का यूज कर सकते हैं, उसको फैलाने का काम करता है वो। यही उसी के आधार पर अगर उसके सिम्टम माइंड के भी देखें तो जहाँ पे ब्रेन शुकरना स्टार्ट हो जाता है ओल्ड एज में, ठीक है, या Brain atrophy के तरफ केस है आपका, तो आप वहाँ पर भी इसको यूज कर सकते हैं।
और यही कारण है कि आप अगर बच्चों में देखें तो जहाँ पे किसी भी कारण से उसमें सुकराव आ गया है तो इनका सबसे बड़ा सिम्टम यही है कि अगर उसमें किसी भी कारणवश से, अगर मान लीजिए देखिए बूढ़े में अगर Brain atrophy हुआ है तो क्या कारण से हुआ है, उसके एज के कारण हुआ है, या फिर ओवर थिंकिंग के वजह से, या फिर बहुत ज़्यादा परेशानी में, या हार्ड वर्किंग में, या फिजिकल वर्क में, या फटीग हुआ, इस जो कोई भी उसका ज़्यादा चीज़ के वजह से किसी भी कारण से अगर वो चीज़ हुआ है तो उसके तरफ वो दवाई गई। दूसरा अगर हम देखें यहाँ पे इनिशियल स्टेज में अगर बच्चों का हम देखें तो बच्चों का क्या है कि अगर किसी भी बीमारी या कोई भी कारणवश, ठीक है, बच्चा आपका स्वस्थ पैदा हुआ, उसके बाद अगर बच्चे में डिफेक्ट आता है, चाहे वो आपके ग्लैंड्स का हो उनका, ठीक है, या फिर उसके बॉडी का स्ट्रक्चर हो, ठीक है, जहाँ पे पेट उसका निकला हुआ हो, जहाँ पे आप देखें कि लाइकोपोडियम का पेशेंट है, ऐसे केसेस में अगर आप इनको एक एंटी माइजमेटिक के तौर पे दें, क्योंकि ये एंटी एंटी सोरिक मेडिसिन के तौर पे है और ये एंटी सोरिक की सबसे बड़ी डीप एक्टिंग मेडिसिन सल्फ़र के तरह काम करती है, सल्फ़र जैसा डीप एक्टिंग है उसी तरह से है। मैं नहीं कहता कि ये किंग है, लेकिन ये सल्फ़र के तरह भी काम करते हैं। बहुत बहुत केसेस को ये आपके रिकवर करवाएंगे। हमने ऐसे बच्चों को, बहुत सारा बच्चा आज भी हमारे पास है अंडर ट्रीटमेंट, ठीक है, चाहे वो पीडी के हो, एएसडी के हो, वीडी के हो, टीजीए के हो, हार्ट से रिलेटेड, ठीक है, जहाँ पे उसके आर्टरीज़ का, जिसमें तो एक टीजीए का बंदा आज भी है, दो साल तीन साल एज हो गया उनका। तो हम ऐसे केसेस में भी इनको देख सकते हैं। मगर अगर आप डीप अगर इसको अगर कॉन्स्टिट्यूशन के देख पाएँ तो आप बड़ी पोटेंसी यूज कर सकते हैं, सिंगल डोज पे रह सकते हैं, या फिर आप 200 का अगर चलाएं तो फिर उसको टीडीएस चला सकते हैं आप। तो Baryta Carb इतनी बड़ी मेडिसिन है कि उसके एक वीडियो में या फिर हम उसको 10-15 मिनट में उसको कवर नहीं कर सकते, क्योंकि जो जो इसके इसके जो इतना खुलते हैं इनके, मैं आपको बताया कि ग्लैंड की बीमारी हो, हार्ट की बीमारी हो, टॉन्सिलाइट की बीमारी हो, ठीक है, इसमें भी ये सबसे बड़ी दवाई के तौर पे जाना जाता है। एक महिला मेरे पास आया था, एक केस मैं आपको यहाँ पे जिक्र कर रहा हूँ कि एक महिला मेरे पास आया था, उनका कहना था कि मेंसेस से मेंसेस आने से हफ्ता या फिर हफ्ता से दो तीन दिन पहले बहुत एक्सेसिव उनको ये होता था, मतलब leucorrhoea होता था, डिस्चार्ज होता था, और वो महीने के बाद भी होता था। महीना ख़त्म हो गया, फिर उसके बाद मेंसेस ख़त्म हो गया, फिर एक दो दिन के बाद वो स्टार्ट हो जाता था या फिर शुरू में होता था। हमने Baryta Carb उसको दिया, वो चीज़ उनका ठीक हो गया, leucorrhoea के केसेस।
तो कहने का मतलब है कि ये सिर्फ आपको ये चीज़ इसको समझना पड़ेगा कि अगर किसी भी कारणवश से कोई भी बीमारी उत्पन्न होता है, चाहे वो ब्रेन का हो, ग्लैंड का हो, हार्ट का हो, ठीक है, तो वहाँ पे आप Baryta Carb को यूज कर सकते हैं, ना कि बॉडी जिस्म को बढ़ाने के लिए। मान लिया कोई बचपन से डिफेक्ट है, आप उसको Baryta Carb दें, Baryta Carb का सिम्टम मिलना चाहिए आपका। ये नहीं कि बच्चा उसका कोई आदमी आके कर रहा है कि इसका हाइट नहीं बढ़ रहा है, पेशेंट कुछ भी कहेगा आपको, आपको खुद डिसाइड करना है कि पेशेंट उसका है कि नहीं। पेशेंट आपसे Baryta Carb भी मांग सकता है क्योंकि इतनी पॉपुलर मेडिसिन है ये, ठीक है। कैलकेरिया ग्रुप, Baryta Carb के ग्रुप की इसकी इतनी ये है पॉपुलर मेडिसिन है कि सब जानते हैं कि वो हाइट बढ़ाने का दवाई एक ही है, Baryta Carb. अगर हाइट बढ़ाने के लिए अगर आपको दवाई देना ही है तो लाइकोपोडियम है, आयोडम है, इससे बड़ी कोई दवाई नहीं है। आप उनके तरफ जाएं हाइट बढ़ाना है अगर किसी का तो। फिर उस पर मैं एक अलग से बात वीडियो बनाऊंगा और फिर बताऊंगा मैं आपको उसका एक डिटेल के तौर पर। लेकिन मैं आज Baryta Carb को इसलिए समझने की कोशिश कर रहा हूँ कि Baryta Carb का इतना मेडिसिन डीप एक्टिंग मेडिसिन है, एंटी एंटी सोरिक मेडिसिन है कि अगर आप इसको सिस्टमेटिक समझ लें, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं कि समझ कुछ अलग ही समझ लेते हैं, इसका वीडियो में देखा वो, उसका वीडियो में वो देखा वो, उसका वीडियो में वो देखा वो, मैट्रिया मेडिका क्या कहता है, वो क्या कहते हैं, ये क्या कहते हैं, इसी के आधार पे हम लोग उसको सिलेक्शन कर लेते हैं। इसका सब कुछ है, लेकिन इसका सबसे पहले कारण है, काउजेस है। जिसी किसी भी काउजेस के वजह से अगर उसमें उसका बौनापन ब्रेन में हो, दिमाग में हो, या फिर सॉरी आपका बॉडी में हो, कहीं पर भी हो, उस पर आप Baryta Carb दीजिएगा तो वो काम करेगा। अब हार्ट जैसे ब्लड प्रेशर क्या कारण से है, हो सकता है कि उसके आर्टरी में ब्लॉकेज हो, उसके किडनी के जो है नेफ्रॉन वगैरह में कुछ ना कुछ ब्लॉकेज हो जिसके वजह से वो बढ़ा हो, उसके वजह से बीपी बढ़ा हो, उसका गैस के वजह से भी बढ़ा हो। तो वजह से अगर कुछ भी बढ़ता है, ठीक है, नहीं अब फिर ऐसा नहीं कि अब बुखार के बुखार हुआ है आपको, मान लिया गैस, अब सॉरी आपको बुखार हुआ, बुखार हो के अगर सर दर्द है तो उसमें भी दे, नहीं, उसके लिए फिर आपको अलग से जाना पड़ेगा। लेकिन किसी भी काउजेस के वजह से अगर उसमें कुछ भी ठहराव है, अनडेवलप्ड है, कोई भी चीज़ डेवलप नहीं हुआ है कुछ समय तक, ठीक है, उसके लिए Baryta Carb है। तो इन चीज़ों को आप जैसे ही समझने की कोशिश करेंगे, फिर नेक्स्ट वीडियो में हम इसका अगला वीडियो जब कभी भी बनाएंगे हम, फिर इसका हम एक चर्चा करेंगे कि Baryta Carb कितने केसेस और कितने पोटेंसीज में देनी चाहिए, ठीक है, हमने कितने केसेस इसके सॉल्व करे हैं, हम तो आपको वो चीज़ का भी चर्चा दिखाएंगे। तो ये था Baryta Carb का जो सैंपल के जिसके आधार पे आप मेडिसिन को सिलेक्शन करें। आपको ईजीएस्ट वे में हमने बताया कि किसी भी कारणवश से अगर किसी भी डेवलपमेंट रुका है उसका, तो आप वहाँ पे Baryta Carb यूज कर सकते हैं। तो ये था Baryta Carb. Thank you, धन्यवाद।